नमस्कार दोस्तों आपका अपनी यूटुब चैनल के एंसाइं स्पोर्ट्स अपडेट पर स्वागत है आज दोस्तों में आपके लिए स्पोर्ट्स थोटी ओफ इंडिया के ट्रेनी सेंटर कटक ओडीशा की ट्रेल अपडेट लेकर रहा हूँ यह trail दोस्तो तीन खेलों में करवाई जा रही है Athletics, Basketball और Football तो दोस्तो इस trail की update 12-16 साल तक के players के लिए बहुत ही जादा important होने वाली है तो बिना समय गवाई आई इस trail update के बारे में जान देते हैं तो guys जैसा कि मैंने आपको पता ही दिया है कि यह trail Sports Authority of India के training center कटक औरिसा में होने वाली है इसकी date 22 December 2021 इसकी reporting timing 7 a.m. है आपको reporting timing से वहाँ पहले पॉंचना पड़ेगा इसका venue साइब बराबती स्टेडियम कटक औरिसा है एज ग्रूप 12-16 साल तक के players में लीजिबल है वो इसका trail दे सकते हैं इसमें दोस्तों तीन खेल चामिल है सबसे पहले athletics, girls जो की residential है basketball, boys जो की residential है और football, girls और boys बट ये non-residential है document requirement में आपको original date of birth, अधार card, passport size photo, sports certificate, medical fitness certificate, education certificate और दोस्तों COVID-19 report जो की RT-PCR 22 गंटे के अंदर आपकी होनी चाहिए ये सब आप अपने साथ कैरिकर के लेके जाएंगे trail वैन्यू पर guys इस trail में आपको रहने खाने का अपने अप करना पड़ेगा तो ये थी सारी दोस्तों इस trail की information अगर आपको एग वीडियो informative लगी हो तो आप इसे like कर सकते हैं अगर आपके question कोई query है तो आप मुझे comment box में बता सकते हैं मैं इसका reply जरूर दूँगा आप हमारे pages को instagram, facebook और telegram पर भी follow कर सकते हैं हम वहाँ पर इने trail update के साथ हाजिर होते हैं तो दोस्तों आज के लिए इतने सिर्फ मिलते हैं next trail update के साथ तब तक के लिए दोस्तों stay healthy, stay safe, take care